हेलो स्टूडेंट, आप पढ़ रहे थे अध्याय दो, बचपन, जिसकी लेखिका है कृष्णा सोबती। इस पाठ के माध्यम से कृष्णा सोबती जी ने अपने बचपन के दिनों के बारे में बताया है और कहा है कि उम्र बढ़ने के साथ साथ उनके शौक तथा पहनावे में भी काफ़ी अंतर आ गया है। तो आपने अभी तक पढ़ा था कि उनके समय में कुछ ही घरों में ग्रामोफोन होते थे। यही लोगों के मनोरंजन का साधन था, लेकिन आजकल radio, television, computer, video system काफ़ी नई नई चीज़ें आ गई हैं। तो अब हम आगे पाठ पढ़ेंगे। हमें हफ़्ते में एक बार चॉकलेट खरीदने की छूट थी। सबसे ज़्यादा मेरे पास ही चॉकलेट टॉफ़ी का स्टॉक रहता। मैं चॉकलेट लेकर खड़े खड़े कभी न खाती, घर लौटकर साइड बोर्ड पर रख देती और रात के खाने के बाद बिस्तर में लेटकर मज़ा ले लेकर खाती। शिमला के काफल भी बहुत याद आते हैं, खट्टे मीठे, कुछ एकदम लाल, कुछ गुलाबी, रस भरी कसमल। सोचकर ही मुँह में पानी भराए। चेस्टनट एक और गजब की चीज़, आग पर भुने जाते और फिर छिलके उतार कर मुँह में। तो बचपन में वे चॉकलेट खाती थी, उनको केवल हफ़्ते में एक बार ही चॉकलेट खरीदने की छूट मिलती थी और उनकी आदत थी कि वो चॉकलेट इकट्ठा करके रख लेती और हमेशा खाने, रात को खाने के बाद खाती। इसके अलावा उनके पसंद, पसंदीदा फल काफल, रसभरी, कसमल तथा चेस्टनट थे। चने ज़ोर गरम और अनारदाने का चूर्ण। हाँ, चने ज़ोर गरम की पुड़िया जो जो तब थी वह अब भी नज़र आती है। पुराने कागजों कागजों से बनाई हुई इस पुड़िया में निरा हाथ का कमाल है। नीचे से तिरछी लपेटते हुए ऊपर से इतनी चौड़ी कि चने आसानी से हथेली पर पहुँच जाएँ। एक वक्त था जब फ़िल्म का गाना चना ज़ोर गरम बाबू में लाया मज़ेदार चना ज़ोर गरम उन दिनों स्कूल के हर बच्चे को आता था। कुछ बच्चे पुड़िया पर तेज मसाला बुरकवाते, पूरा गिरजा मैदान घूमने तक यह पुड़िया चलती। एक एक चना पापड़ी मुँह में डालने और कदम उठाने में एक खास ही लय रफ्तार थी। छुटपन में हमने शिमला रिज पर बहुत मज़े किए हैं, घोड़ों की सवारी की है। शिमला के हर बच्चे को कभी न कभी यह मौका मिल ही जाता है। तो वो तो यहाँ पे वो कहती हैं कि बचपन में वो चना ज़ोर गरम बड़े मज़े से खाती थी और चना ज़ोर गरम तो वैसा ही है, आज भी लोग उसी तरीके से खाते हैं और जिस तरह की पुड़िया में वो पहले खाती थी उस तरह की पुड़िया आज भी प्रचलन में है। आपने भी देखी होगी आइसक्रीम के जैसे कोन के शेप में जो पुड़िया बनाई जाती है। पहाड़ी इलाकों में कभी घूमने जाओ तो वहाँ पे ये सब नज़र आता है। हम जाने क्यों घोड़ों को कुछ कमतर करके समझते, उन पर हँसते थे। ननिहाल के।
तो उतना काट दें।